समय दिया हमें इतने व्यस्त टाइम पर बहुत शुक्रिया है मोदी जी अब लगबग आखरी दौर आ गया है चुनाव का क्या जो आपने लक्ष तै किया था 400 पार का आपको लगता है कि वो पार हो रहा है क्योंकि विपक्स तो कड्मिंज ने कि ऐसा नहीं हो रहा है वो कह रहे हैं कि 220-240 होगा आखरी दौर शब्द प्रवग कि आपने मुझे उसमें बहुत सी चीजे नजार आ रही है एक उसका उसके अंदर संकेत है दूसरा उनके लिए भी आखरी दौर है तो चुनाव का आखरी दौर ऐसा है इतना नहीं उनकी स्थित्यों का भी आखरी दौर है प्रधान मंत्री जी अरक्षन इतना बड़ा मुद्दा इस बार कैसे बन गया आप तो माइक्रोचेप्स और मैनिफैक्ट्रिंग इस पर बात हुए थी लेकिन आपको बार बार आम आरक्षन पर बात करते हैं क्यों देखना पड़ता है मुझे नहीं करना पड़ रहा है मैं जे सचेत कर रहा है मेरे सब्सक्राइब को क्योंकि इनको अंधिरे में रख करके यह लोग लूट चला रहे हैं और चुनाव एक ऐसा समय है कि जो सबसे बड़ा संकट आ रहा है उससे देशवाच्चों को मुझे जागरूत करना चाहिए और इसलिए मैं आगरह पुर्वक जनता जनादन को समझा रहा हूं क्योंकि यह दो चीज़े हो रही है एक भारत के सम्विधान की मुल भावना का हनन हो रहा है सम्विधान की मर्यादाओं को तार तार कर दिया जा रहा है और वो भी अपनी वोट बेंग की राजनीती के लिए अब मुझे याद है मैंने हाउस में कभी कॉंग्रेस के नेताओं को सुना तो यह कहते थे कि यह प्राविटाइशन कर रहे हैं आप तो आप आरक्षन मिटा देना चाहते हैं कि अब रियालिटी तो है निए गब जो लोग इतने बड़े दलीतों के हितेसी अपने आपको कहते हैं आदिवासियों के हितेसी कहते हैं बे हकीकत में उनके घोरदुशन रात और रात एजुकेशनल इंस्ट्यूशन को माइनोरिटी इंस्ट्यूशन बना दिया तो उन्होंने आरक्षन उसमें खत्म कर दिया अब उनके अधिकार शित्र में नहीं था वैसा एक नियम बदल दिया उन्होंने और युनिवर्सिटी तक को माइनोरिटी स्ट्यूशन दे लिया अब दिल्ली में नहीं बनाते उसमें सारे आरक्षन खत्म हो गई एडमिशन में भी नहीं नौक्री में भी नहीं दस हजार ऐसे इंस्टिटूशन से जिसको वो पिछले दरवाजे से उसको छिन लिया गया है सम्विधान की पिट्वे कर दिया है करने की सपने से यह व्यवस्था खड़ी की थी उसको इन्होंने वोट बेंक के लिए गिर भी रख दिया है तो यह यह चिंताजनक बाते मेरे सामने जब आई तब मुझे लगा कि मेरा दाइत्व बनता है कि मैं देश को अवगव इतने में इनका मैनिफेस्टों आया इस manifesto ने और चौका दिया और इसलिए मैंने पहला manifesto पर देखते ही मेरा पहला comment था कि ये manifesto पर Muslim लिख की छबी है तो दो तिन दिन तो उनको जवाब देने हैं उन्होंनों कोई जवाब नहीं दिया तो फिर मैं एक एक चीज़ खोलने लगा जैसे इस देश में वो यह कहें माइनोरिटी के लिए कोटा फिर फिक्स करेंगे आज पंजाब के मेरे जवान फुटबॉल में बहुत अच्छा कर रहे हैं उत्तरपुदेश के हमारे नव जवान जो एथलेट्स में कभी अच्छा कर रहे हैं अब वो अपनी जवानी उसमें खपा देते दस बारा साल की उ कि लोग इतना तप करते हैं जी तपते हैं सरी को तपाते हैं खिलाडी ऐसा नहीं बनता है जी और सुबह रात को निन नहीं आते सुबह चार बज़े उठानत करने वाला मेरा नवजवान जाएगा कहां जी उनका क्या होगा दूसरा उन्होंने कहा उस टेंडर में भी वे कि माइनोरिटी के लिए आरक्षन करेंगे मतलब यह हुआ कि आज मान लीजे कोई कहीं पर बहुत बड़ा महत्वपर्ण ब्रीज बन रहा है उस ब्रीज बहें कौन ब्रीज बनाएगा तो जिसके पास ट्रेक रेकॉर्ड है जिसके पास संसाधन है जिसके पास कैपेबिलिटी है जो परफॉर्म कर सकता है सारे उसकी जी रिक्वार्मेंट उसकी पूरी करता है उसमें कॉम्पटिशन होती है और कॉम्पटिशन में जी निकलता है उसको बाद में अब मुझे बताइए अगर इसी प्रकार से सिर्फ धर्म के आधर पर कोटा दे जेंगे वो ब्रीज बनेगा लोग मारे जाएंगे तो कौन जिम्मेबार होगा क्या वोट बैंक के लिए आप आने वाली पीडियों को भी तबाह करना चाहते हैं तो यह ऐसे विशे थ जो कॉंग्रेस ने अपनी वोडवेंग की खातीर ऐ कि मैं मेड time बेरा करतव यह बनता है कि मैं मेरे दरिद भाईयों के लिए लड़ू के लिए लड़ू मेरे आदिवासी भाई-बहेंगार के लिए लड़ू मेरे पीछडी भाई बहनों के अधिकार के लिए लड़ों और इसलिए मैं लड़ाई लड़ रहा हूं तो यह जो पर्सेप्शन मना जा रहा है कि आप आए तो बिल्कुल अरक्षन ही खतम कर देंगे यह क्या इन्हों ने यह पाप कर दिया है उसके खिलाब मैं बोल रहा हूं इतल कि पहले इन्हों ने कानून बना करके माइनोरिटी को देने का पाप शुरू किया पहले अंधर में शुरू किया सुप्रीम कौट ने तक मैं हार गए हाई कौट ने उसको रिजेक्ट कर दिया क्योंकि संभिधान एलव करता नहीं है तो इन्हों ने चालागी करके पिछले दरबाज़े से खेल शुरू करने के लिए इन्हों ने रातों राट मुसल्मान की सभी जात्यों को अभी से बना दिया सभी ओभी सी बना करके जो अभी सी का हक था और रातों रात नाखा डाका डाल दिया लूट लिया यह और इसके खिलाप चुनाओं की सरगर्मी चल रही यह तब हम तो बूली रहे थे कभी यह हो रहा है करनाटक में हुआ है मैंने बताये था हम बंगाल के लिए भी बोल चुके थे लेकिन जब हाइक कोड का जजमेंट आ गया तब यह साफ हो गया कि इतना बड़ा धोका हो रहा है लेकिन इससे भी दुरभागी की बात है कि इतना बड़ा वोट बैंक की राजनीती करने के लिए वे अब इनको भी गाली दे रहे हैं जुड़ी शरी को गाली दे रहे हैं और वो यहां तक कह रहे हैं कि कुछ भी हो जाएं हम कौड की बात मानने वाले नहीं है कि यह जो सिती है वो किसी भी है मंत्री जी ही तै करते हैं कि कौन जेल जाएगा वो कहते हैं सोरेन को और मुझे उनके जेल किसी को कुछ कहने की ज़रोत नहीं है इस बार चुनाब मैं देखने हैं कि बोला गया है तो पर्सनल अटेक्स किस लिए इस बार आपको लगता नहीं यह यह शैली नहीं होने चाहिए चुनाबों में मोधी का स्रिया खाखाखा करके गाली प्रूफ हो गया हूं मौतकर किसने कहा ता गंदी नाज़ा किसने कहा था और मेरे यह तो पार्लामेंट एक दिन हमारे एक साथी ने हिसाब लगाया था एक सो एक गालिया गिना ही थी तो चुनाब या चुनाब नहीं हो यह लोग बां जहन में हैं के स्वाव में हो गया है प्रादान्ति जी एक आरोप विपक्ष और लगा रहा है कि इडी आईटी सीबी आई इसका इस्तेमाल किया जा रहा है विरोधियों को दबाने के लिए मेरा मिडिया को सवाल है कि विपक्ष ने आपको यह कुडा कच्रा पकड़ा दिय किalgए कुडा कज़्रा लेकर कि आब हमारे पार पहुंच जाते हैं उसको पूछो ने उसकी आपकी हिंपत नहीं है लेकिन वो जो कुड़ा कज़रा फैकते हैं, वो कुड़ा कज़रा लेकर क्या मेरे आते हैं, ये ठीक है, कि मैं रिसाइकल के मानता हूं, तो मैं इस कुड़े कच़वे का रिसाइकल करके उसको खादे में परिवर्तित कर दूँगा, और उसमसे देश के लिए कुछ अच्छी चिज़े पैदा कर दूँगा, इसलिए वो तो मैं करूँगा, लेकिन सरकार क्या करते हैं, आज गाउं के सरपंच को चेक बुक पर सही करने का अधिकार होता है, देश के प्रधानमत्री को नहीं है, कि इतना नौलज नहीं है इन लोगों को, देश के प्रधानमत्री के पा मोधी सरकार ने अपने अपसरों को कहा है, कि मेरी सरकार करप्शन के विशे में जीरो टॉलरंस, अब यह दप्तर के अंदर बैटे विए लोगों का काम है, कि उसको लागू करें, और सचबुच में तो किसी जमाने में दस साल में, मनमोन सिंची के सरकार थी, 34 लाग रुप में आप आजाएं, वर्तमान में एडी ने दस साल में, बाइस सो करोड रुपय पकड़ा है, यह तो टीवी पर दिखता है, यह तो कोई जुट बाजी हो से हो नहीं सकती है, अब जो बाइस सो करोड देश को वापित लाया है, यह उसका सम्मान होना चाहिए, उसको गाली ग बाइस सो करोड जिसके जेब में से गया है, जिसने चोरी करकर इखता किया था वो पकड़ा गया, वो चिल्ला रहा है, इसका मतलब जो चोर पकड़ी जा रहे हैं, इसमें जिसकी धागीदारी होगी, वो चिल्ला एगा मुझी थोड़े से अलग मुद्दे पर आते हैं कश्मीर में हम इस बार देख रहे हैं कर्ष song के संदर में एальной सबसे तो पहले मैं मेरे देष के न्याए तंतर को प्रात्या करना चांगा कि अगर सरकार किसी काम को करने के लिए कि उसका एक डिजाइन होती है उसके एक स्ट्रेटेजी होती है ऐसी समझ्याओं के समाधान के लिए उस स्ट्रेटेजी के तहट काम करना होता था अब उसके लिए कभी मुझे इंटरनेट बन करना पड़ा कोई एंजियो कॉड चला गय और वो बड़ा कोड के इंदर बड़ा इश्यू बन गया आज समझे कि भले मैंने कुछ समय के लिए इंटरनेट बन किया था लेकिन आज बड़े गर्व के साथ वहां के बच्चे कहते हैं कि पांच साल से इंटरनेट बन नहीं हुआ है पांच साल से हमें सब सुविधाई मिल रही है कुछ दिन तकलिव हुई लेकिन अच्छे काम के लिए हुई थी अब वो अदालत के अंदर जब विवादों में चड़ जाता है तब चीजें गड़बड़ा जाती है तो ऐसे जो एंजियो हैं जिन्होंने अदालतों के भरों से लड़ाई लड़ना शुरू किया है एक तो देश को उनसे बचाना बहुत जरूरी है दूसरा वहां का सामान ने मान भी जब मतदान करता है तब भारत की सरकार बनाने में वो गर्व के साथ भागीदारी करता है मतदान करता है मतलब कि भारत के सार्व भवमत्व के पती अपना समर्पन व्यक्तर करता है दूसरा उनको विश्वास वाग यह सरकार ऐसी है कि जहां फैरनेस है हम भरोसा कर सकते हैं कि यह सही होगा और जब उसको विश्वास हो जाता है कि यह कोई हेरा फेरी नहीं हो रही तो वो पक्का गोड करने के लिए उस्षा से आता है और उसका परणाब है कि आज मतदान यहने 40-40 साल के रेकॉर्ड तूट चुके हैं मेरे करण मेरे कश्मीर के मेरे मेरे भाएभें मेरे परिवार जन वर nous're Saakke बा equations अगे आए उन्होंने बातान करके दुनिया को मैसेज दे दिया जो लोग आशंक काय करते उनको एक मैसेज दे दिया रिए क्या विंडिकेशन ने 370 को आपने हटाया इस से क्या लगता है कि अपका विंडिकेशन नहीं चार परिवारों का यह चंदा ता यह नके जंता का एजन्डा था नदेश के लोगों का यह अपने फाइदय के लिए यह 370 की ऐसी दिवार बना क बैठेते ताकि कोई जौंक न पाए और कहते थे 370 हटेगी तो आग लग जाएगी वो कहते थे 370 हटेगी तो कश्मीर चला जाएगा आज ये सत्य हो गया कि 370 के बाद इसलिए इसक्या सीधा प्रणाम चुनावा में भी दिखाई देता है तूरिजम में दिखाई दे रहा है जी ट्वेंटी समीट महां होती है बड़े शांत से कश्मीर ने उनका स्वागत के रहा पुली दुनिया का और इसलिए एक कैसे जूठी दिवारे खड़ी करकर के देश को टुकड़ों में देखा गया इसका ये उदान है और उसको मैंने द्वस्त किया है सर वेल्ट क्रेटर्स को लेकर भी बातचीत एक नरेटिव आता है कि कभी रावल गांदी जी बोलते हैं कि आप कुछ परिवार को आप बढ़ा रहे हैं अभी आपने हाल में उनको बुला तो क्या लगता है कि देश में जो वेल्ट क्रेटर्स है उनको उन्पर राजनिती हो ज्यादा अच्छा होगा सर उडिसा में भी चुनाव होने हैं अभी हाल में उदर आपकी देखा जाए तो काफी अच्छे सम्मन थे नमीन पटनाएक जी के साथ उन्होंने कई मुद्दों पर आपको सपोर्ट किया अब आप लोगों का अलाइंस नहीं है और आपस में एक हिंदुस्तान के सभी राजनितिक दलों के नेताओं के साथ हमारे समद्ध अच्छे ही हैं और लोक तंत्र में हमारी दुश्मन ही नहीं होती है समद्ध अच्छे होने ही चाहिए अब सवाल यह है कि मैं मेरे समंद्धों को समालू कि उडिशा के भाग्य की चिंता करो तब मैंने रास्ता चुना कि मैं उडिशा के उजवल भविश्यकर के लिए अपने आपको खपा दूँगा उसके लिए मेरे समंद्धों को मुझे अगर बली चढ़ाना पड़ेगा त कि कुछ टोली है ऐसा लगता है पूरी ववस्ता को बंदक बना दिया है और जब इतना बंदक बना दिया है तो बहुत स्वाभाविक है कि अगर उस बन इतने प्राकुर्तिक समसाधन है उडिशा के पास एक सम्रुद्ध राज्य के गरीब लोग देखकर के दुख होता है और इसलिए उडिशा को उनका हाग बदलने वाला है सरकार बदल रही है मैंने कहा है कि उडिशा की वर्तमान सरकार की एक्सपारी डेट चार जून है और तोड एक टक्कर की लडाई चल रही है आपके भी बहुत कैपेनिंग वापे आपने की है और अभी आप शयाद फिर जाने वाले बंगाल क्या लगता है आपके प्रोस्पेक्स कैसे रहेंगे बंगाल में एक तो मुझे लगता है कि एक बार उनको वेरिफाय करना दे कर देना चाहिए कि वह कहां से रिपोर्टिंग आपको भेजते हैं कि बंगाल के चुनाओं में टीम सी पार्टी पर पहुंचा दिया हमें लोगसाबा की बहुमत इंदुस्तान में तो बेस परफॉर्मिंग स्टेट कोई होगा तो पस्चिम मंगाल में मिल रही है और पस्चिम मंगाल का चुनाओं एक तरफा कार में बैठे लिए लोग टीम सी के लोग बोखला हुए हैं लगातार हत्या ज्यादा कर रही हैं और बोर्ट भी ज्यादा हो रहा है मुझे जी आपका आपके इसाफ से तो लगभग आपका तया है आना और सबको लगता ऐसा ज्यादा तर लोग आपको प्रेडिक कर रहे हैं कि आप वापस आ रहे हैं तो मोडी 3.0 में यह देश क्या उमीदे रखे आ बारत वन पॉइंट एजेंडा विक्षित बारत बहुत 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 धन्यवाद भाईया नवश्कार